सुप्रभात बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं पाठ तीन, atmnirbharta. कठिन शब्द, अव्वल, आशीर्वाद, होशियार, ईमानदारी, विश्वास, व्यवस्था, atmnirbharta, मुस्कुराती, प्रबंध, संबंधित। पात्र परिचय, हरीश हरिशंकर का पुत्र, हरिशंकर हरीश के पिता, शीला हरीश की माँ। हरीश कमरे में प्रवेश करता है। हरीश, पिताजी, मेरा बारहवीं कक्षा का परिणाम निकल आया है। मैं प्रथम श्रेणी में पास हो गया हूँ। मैंने प्रथम स्थान प्राप्त किया है। हरिशंकर, मुबारक हो, हमें तो यह पहले से ही मालूम था कि तुम सफल होगे। शीला, सुना तुमने? शीला, क्या बात है? हरिशंकर, तुम्हारा बेटा पास हो गया है और स्कूल में अव्वल आया है। शीला, शाबाश बेटा, तुम्हारी मेहनत रंग लाई। तुमने पढ़ाई में न दिन देखा न रात। हरिशंकर मा, माता पिता के पाँव छूता है और दोनों उसके सिर पर हाथ फेरते हैं और आशीर्वाद देते हैं। शीला, अब हरीश की आगे की पढ़ाई के बारे में क्या सोचा है? हरिशंकर, मैं भी यही सोच रहा हूँ। हरीश बहुत होशियार और मेहनती है। स्कूल में सभी इसकी प्रशंसा करते हैं। इसके प्रिंसिपल साहब भी इसकी प्रशंसा करते हैं। वह कह रहे थे कि किसी भी अच्छे कॉलेज में इसके दाखिले का खर्चा काफ़ी होगा। तुम तो जानती हो हम किस तरह परिवार का पालन पोषण कर रहे हैं, परंतु हरीश की लगन देखते हुए हमें इसे निराश नहीं करना चाहिए। हरीश, मेरी पढ़ाई के खर्च की आप चिंता ना कीजिए, मैं अपना खर्च स्वयं निकाल लूँगा, परंतु दाखिले की फीस का प्रबंध करना होगा। शीला, शुरू में कितने रुपयों की आवश्यकता होगी? हरीश, यही कोई पाँच हज़ार रुपये। शीला, ठीक है, तुम अपने कॉलेज जाने की तैयारी करो, इतने रुपयों की व्यवस्था मैं कर दूंगी। हरिशंकर, तुम कैसे करोगी? शीला, अपने बेटे की आवश्यकता माँ नहीं पूरा करेगी तो और कौन करेगा। दूसरा दृश्य, पिताजी कमरे में चिंतित बैठे हैं, तभी हरीश का कमरे में प्रवेश। हरीश, पिताजी, कॉलेज का खर्च उठाने के लिए मैंने स्वयं धन अर्जित करने की ठान ली है। अर्जित करना मतलब कमाना। एक काम तो मुझे मिल भी गया है। हरिशंकर, कौन सा काम बेटा? हरीश, हमारी गली के बाहर जो रामलाल जी की कपड़े की दुकान है, वहाँ मैं हिसाब लिखने।
के लिए एक आदमी की आवश्यकता है। केवल दो घंटे के लिए ही जाना पड़ेगा। साथ ही मैं ट्यूशन पढ़ा लूँगा। हरिशंकर, दो घंटे दुकान पर बिताओगे तो ट्यूशन कब पढ़ाओगे? हरीश, पिताजी, मैंने अपने कुछ मित्रों से बात कर ली है। उनके छोटे भाई बहन मुझसे शाम चार बजे पढ़ने आया करेंगे। अभी केवल पाँच बच्चे ही हैं, पर चार बजे से छः बजे तक मैं उनको समय दे दूँगा और फिर दो घंटे दुकान पर हिसाब कर दूँगा। सुबह का सारा समय मेरा अपना होगा। शीला, अगर बीड़ा उठाया है तो खुद ही समय विभाजित कर कार्य पूरे करेगा। विभाजित मतलब समय को बांट कर। हरीश, हाँ माँ, आप मेरी पढ़ाई की चिंता ना करें। हरीश दुकान संभालने के साथ साथ ट्यूशन पढ़ाता व सुबह के दो घंटे अपने अध्यापक के लिए रख, अध्ययन के लिए रखता। एक वर्ष बाद हरीश, माँ माँ, बाबूजी, मेरा परिणाम आ गया है। हरिशंकर, क्या हुआ पुत्र? हरीश, पिताजी, मैंने आपके आशीर्वाद से कॉलेज के में प्रथम सत्र में अव्वल दर्जा प्राप्त किया है। शीला, देखा हमारा बेटा कितना समझदार है। हरिशंकर, शाबाश पुत्र, यह तुम्हारे कठिन परिश्रम का ही फल है। अगर हम भी अपने समय को विभाजित कर खुद पर विश्वास रख कर मेहनत करें तो हर कार्य में अपने बल पर सफलता प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद।